नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। बात करेंगे nifty Bank Nifty कल गैप अप होंगे, गैप डाउन होंगे। जैसा कि मैंने आज मॉर्निंग में बोला कि मार्केट एक छोटा साइडवेज गैप अप ओपन होगा एज पर फेड के डाटा के अनुसार। कल भी वीडियो के अंदर, कल तो एडवांस वीडियो बना दिया था क्योंकि डाटा तो अच्छा आने वाला ही था, क्योंकि यूएस इलेक्शन का न्यूज़ वगैरह जो चल रहा है गाइस उसके अकॉर्डिंग नेगेटिव तो आ नहीं सकता था, या तो अनचेंज्ड आता या फिर डाटा में फेड में रेट कट होती। तो आपको डिटेल सारी भेज दी, उसी को देखते हुए मार्केट एक गैप अप ओपन होता है और कुछ मार्केट ने कल ही परफॉर्म कर दिया था। Bank Nifty ने देखा था, अच्छा मूवमेंट किया, कल ही कर दिया था, तो आज हम ज्यादा उम्मीद नहीं लगा सकते थे। मार्केट ओपन होता है, आपकी साइकोलॉजी के साथ खेलता है और ऊपर जाता है, फिर क्रैश हो जाता है, मतलब डाउन हो जाता है। ठीक है, जहां पे कल था वहीं पे आके उसी एक जो साइडवेज जो रेंज है बैंक nifty की, उसी रेंज के अंदर वापस आके आपकी एक्सपायरी यहां पे कर देता है। तो आपको गाइज ऑलरेडी मैंने बता दिया था, यूएस फेड मीटिंग डाटा आया और कल आपको वीडियोस के अंदर सब कुछ बता दिया था। ये देखो हर एक चीज का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है, क्रूड ऑयल का क्या परफॉर्म करेगा, हर एक चीज यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे तीन बज के तेरह मिनट पे कल आपको एडवांस वीडियो मिल गया था। मॉर्निंग में भी आपको वीडियो बना के बताया था कि भैया आज क्या करेगा। देखो गाइस, गैप अप एक होता है बिग गैप अप, मतलब 500-600 पॉइंट का Bank Nifty gap up हो जाएगा। यहां पे लिखा साइडवेज गैप अप, मतलब ज्यादा बड़ा गैप अप नहीं होगा यार। सारा सब कुछ डिटेल में बताया था कि जब फेड का डाटा आया था तो यूएस मार्केट के अंदर भी ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा था। हो सकता आज पड़ जाए, देखेंगे अभी ग्लोबल मार्केट को देखेंगे, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें देखेंगे, डिटेल्स में वीडियो बनने वाला है गाइस। आपको हर एक चीज यहाँ पे मॉर्निंग में वीडियो सात बज के अड़तालीस मिनट में बता दिया था। इतना सपोर्ट करता हूं, लाइव आया था गाइस, हेल्थ सही नहीं थी फिर भी लाइव आया। ये देखो साइडवेज, ये देखो guys normal gap up open हुआ, नॉर्मल। देखो फिर nifty को देखो बहत्तर point, zero point thirty percent. अब भाई जीरो पॉइंट थर्टी परसेंट उनको बता दूं, अगर सौ में से तीस लेके आओगे तो फेल होंगे ना, तो ये मेरे लिए साइडवेज है। आपके लिए पता नहीं क्या होगा, बट मेरे लिए साइडवेज गैप अप था ये। ठीक है, मॉर्निंग में हमने ट्रेड प्लान किया था, यहाँ पे देखो सीटीसी ट्रेड प्लान किया था जब अप जा रहा था, उसके बाद मार्केट गया था, आपको लेवल्स भेजे थे nifty Bank Nifty. इतने प्यार से लेवल कौन बना के भेजता है भाई कि भैया पच्चीस हजार पाँच सौ सत्ताईस का लेवल है, पहला टारगेट ये है, दूसरा टारगेट ये है। यहाँ पे परफेक्ट तरीके से लर्निंग सपोर्ट मिलता है। देखो परफेक्ट यहाँ पे वर्क किया। उसी के साथ साथ इतना ही नहीं, इतना ही नहीं गाइस, यहाँ पे ये भेजा था Nifty bank Nifty mid cap Nifty fin Nifty का। इतना ही नहीं, यहाँ पे तो ये भी लिख के भेजा था कि nifty डाउन साइड हम जाएंगे पच्चीस पच्चीस हज़ार पाँच सौ बीस के बाद, पच्चीस हज़ार पाँच सौ का पावरफुल सपोर्ट है, तो पच्चीस पाँच सौ बीस तोड़ने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर ये तोड़ा तो फिर बड़ा मूवमेंट देखने को मिला। Bank Nifty भी बोला था भाई तिरपन एक सौ दस के बाद अपन डाउन की तरफ मूवमेंट करेंगे, लेकिन अगर ये तिरपन हज़ार पावरफुल सपोर्ट तोड़ दिया तो हमें और ज़्यादा अपने को डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिलेगा। लाइव में था, हर एक चीज़ बताई थी, मार्केट में रिवर्सल क्यों हुआ था वो भी प्रूफ के साथ मैंने लाइव में बताया गाइस। अगर आप मेरे साथ लाइव थे तो comment जरूर करना। ओके, यहाँ पे हर एक चीज़ का सपोर्ट दिया। ये जो नंबर है याद रखिए, मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, कोई भी मेरे नाम से आपको मैसेज करता है, पैसे मांगता है तो प्लीज़ मत देना, आपकी रिस्क रहेगी। ओके, कोई अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, वहां से आप ज्वाइन कर लेना गाइस। तो इसी इस कैंडल ने जब ये कैंडल परफॉर्म हो रही थी तो मैंने बोल दिया कि भैया मार्केट डाउन जाएगा और मार्केट यहाँ पे डाउन गया था। nifty के साथ साथ mid cap Nifty, bank Nifty, हर किसी ने रिवर्सल दिया और मजा आ गया गाइस। और आप लोगों के लिए मैं दो स्टॉक लेके आया हूँ, वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ कि वो स्टॉक पर कल थोड़ी नजरें बना के रखिएगा, मजा आ सकता है। Okay guys, as per our learning market में मार्केट डाउन आने के बाद अगेन आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट भेजे थे, बैंक्स भेजी थी कि भैया बैंक अभी बुलिश है तो ध्यान रखिएगा, मार्केट गिर रहा है, बैंक बुलिश है, कहीं ना कहीं दाल में काला है, तो बैंकों का रिजेक्शन आने दो। मार्केट ने अच्छा मूवमेंट किया, जीरो टू हीरो मूवमेंट नहीं किया। यहाँ पे कोटक परफॉर्म कर रहा था, आपको कोटक का भी स्क्रीनशॉट भेजा, टाइमिंग के साथ भेजा, देखो दो ग्यारह पे ये सब कुछ आपको टाइमिंग के साथ भेजा। मार्केट फुल साइडवेज था तो आपको लेवल्स भेजे थे। जीरो टू हीरो हमने इसलिए नहीं बनाया गाइस क्योंकि मार्केट थोड़ा रिस्की था। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि गाइस फिफ्टी थाउजेंड होते ही हम लेके आने वाले आप लोगों के लिए गिव अवे, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बात करेंगे भैया कल क्या होने वाला है, क्या गैप अप होगा, गैप डाउन होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं आज मार्केट में परफॉर्म क्या किया, क्या परफॉर्मेंस की मार्केट ने आज। तो सबसे पहले चलते हैं गाइस अपन इस चार्ट पे, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा एंड अपन इसमें आते हैं ऐसे ताकि आपको साफ दिखे। तो यहाँ पे आप देखेंगे गाइस इसे, यहाँ पे आप देखेंगे तो सेक्टर वाइज अपन देखेंगे। सबसे पहले एनएससी देखता हूँ तो यहाँ पे जो अच्छा सेक्टर परफॉर्म किसने किया, nifty एफएम, यहाँ पे कलर चेंज करता हूँ, nifty एफएमसीजी ने 0.83 परफॉर्मेंस की है, nifty बैंक 0.37, फिर nifty ने यहाँ पे गाइस और nifty ऑटो, और जो सबसे ज़्यादा कमजोर था ना nifty एनर्जी, हर एक चीज़ का यहाँ पे सेक्टर वाइज यहाँ पे बात करेंगे। nifty आईटी ने इनमें से दो स्टॉक मैं आपके लिए निकाला है कि भैया कल इस पे नज़र रखना for educational. Okay guys, every day मैं आपके लिए सपोर्ट करूंगा। ओके, nifty फार्मा जो सबसे ज़्यादा कमज़ोर था वो था nifty मीडिया और nifty mid cap सेलेक्ट, तो भाई आपने देख ही लिया होगा mid cap को, और mid cap कितना कमज़ोर था, गिर रहा था, इसी को देखते हुए मैंने mid cap में अपना ट्रेड का प्लान किया था। इसी के साथ साथ सामने स्टॉक्स नजर आ रहे होंगे यहाँ पे। ओके गाइस, और इसी के साथ साथ एक चीज और देखेंगे, डब्ल्यू टी डी भी यहाँ पे देखेंगे, एम टी डी भी यहाँ पे अच्छा परफॉर्म किया, ठीक है। nifty बैंक को देखो भाई, और वाई टी डी, ठीक है ना, यहाँ पे जो बुलिश में है ये Nifty auto, Nifty realty, pharma, energy, IT, यहाँ पे आपको सारा सेक्टर वाइज दिखता है। एफटीडी आपको मैंने दिखा दिया। ओके गाइस, अब बात करते हैं कल क्या होने वाला है मार्केट के अंदर। तो सबसे पहले nifty के अंदर डेली टाइम फ्रेम पे जाएंगे और डेली टाइम फ्रेम से पहले भैया ग्लोबल मार्केट देख लेते हैं। ग्लोबल मार्केट अभी आज आपको डाउ फ्यूचर्स आपको भैया 423 पॉइंट प्लस में दिखा रहा है, बाकी अभी मार्केट में ओपन होने के बाद दिखाएगा। और यूरोपियन मार्केट की बात करता हूं भैया, तो यूरोपियन मार्केट तेजी में है, यूरोपियन मार्केट भैया यहाँ पे तेजी में है। ओके, तो अब चलते हैं हम अब चलते हैं गाइस हम अपने ओआई डाटा के अंदर। ओआई डाटा मुझे क्या दिखा रहा है? ओआई डाटा अगर मैं बात करता हूं, कल है भैया सेंसेक्स की एक्सपायरी, तो सेंसेक्स क्या करने वाला है वो भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले nifty का जो वन डे टाइम फ्रेम पे हमने डिस्कशन किया है, nifty एक जो रेंज है गाइस, मतलब पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार पाँच सौ की जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो यार ढंग से तोड़ ही नहीं पाता है, ढंग से तोड़ ही नहीं पाता है, और अंदर आया तो फिर वो अप नहीं जा पाया, मतलब काफ़ी कमज़ोर है। और डे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी आ रही है गाइस, ट्रेंड लाइन को भी फुल्ली, ट्रेंड लाइन की फुल्ली रिस्पेक्ट कर रहा है मार्केट। और ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट करते हुए मॉर्निंग में जो पंद्रह मिनट पे आता हूँ गाइस, पंद्रह मिनट पे आता हूँ, वन डे पे आपने देख लिया गाइस, सारी चारों पांचों कैंडलें यहाँ पे बेरिश है, साइडवेज है, मार्केट कंसोलिडेट हो रहा है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे अगेन बड़े धमाके की तैयारी कर रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। nifty ने यहाँ पे जो पहले पाँच मिनट में जब मैं मॉर्निंग में लाइव था, तो क्योंकि मार्केट ने जो कैंडल बनाई गाइस, जैसे ही इस कैंडल को मैंने देखा, ये जो कैंडल बनाई है ना, ये बनाई है यहाँ पे कैंडल आपके लिए बेरिश प्राइसिंग कैंडलस्टिक बनाया इसने, 50% इस ग्रीन कैंडल का काट करके बाहर निकली है। और यहाँ पे आप देखेंगे गाइस तो परफेक्ट सेम सिनेरियो यहाँ पे इस तरह से आपको मिला है। बुलिश कैंडल का रिवर्सल कैंडल ने इस बॉडी को 50% भाग कट करके क्लोज हो गई और इसने अपने को गाइस अच्छी अपॉर्चुनिटी दी। इसीलिए बोलता हूँ प्राइस एक्शन में कैंडल स्टिक भी जरूरी होती है। और मार्केट टॉप पे था, मार्केट ने पहला टारगेट दिया आज के लो पे, सेकंड टारगेट दिया गाइस यहाँ पे 25,400 का। इंपॉर्टेंट अपने को मजा आ गया। इसी को देखते हुए हमने ट्रेड का प्लान किया। फिर उसके बाद में गाइस जो कैंडलें बनी थी वो बनी थी 15 मिनट टाइम फ्रेम पे, एक अच्छा, एक और अच्छा अपने को अपॉर्चुनिटी मिला। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे मैं दिखाऊंगा तो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे जो कैंडल स्टिक बनी थी गाइस वो बेरिश एनगल्फिंग बना था और वो भी अपनी फेवरेट, और इसने भी अच्छा मूवमेंट दिया। इसने बनने के बाद तो भाई मार्केट एक परफेक्ट सपोर्ट जोन पे आ गया और सपोर्ट पे आने के बाद भाई इस जोन में आ गया। और बोला भी था लाइव में कि भैया अब आज जिसने फायर कर लिया ओवर ट्रेड वगैरह अब करना मत, क्योंकि ज़्यादा आप करोगे गाइस तो कुछ नहीं मिलने वाला है। मार्केट जो कमाओगे ना वो लेके चला जाता है। और ऐसा नहीं है, मार्केट अगर 3-4 दिन साइडवेज होता है ना तो वहाँ पे अपॉर्चुनिटी का वेट करो, पैसा बचा के रखो, ओके, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो अब बात करते हैं nifty की। तो nifty वापिस अगर गाइज कल अगेन मार्केट एक गैप अप ओपन होने की कोशिश करेगा, क्या करेगा, गैप अप ओपन होने की कोशिश करेगा, कल की बात कर रहा हूं। उसका रीजन क्या है, उसका रीजन ये है, कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी, सेंसेक्स सपोर्ट करता है nifty को, nifty सपोर्ट करता है सेंसेक्स को। कल फिर क्या करेंगे आप लोगों के साथ, गैप अप करके साइडवेज हो जाए वो अलग बात है, फ्राइडे है भाई, गेम चेंजिंग डे है, ठीक है ना। कल अगर ये रेंज से बाहर रहता है तो हम नेक्स्ट वीक बुलिश की तरफ चले जाएंगे, क्योंकि वीकली कैंडल भी अपनी बुलिश बन जाएगी, बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे nifty अगर कल इस रेंज से बाहर निकलता है, मतलब इस रेंज के बाहर की तरफ ओपनिंग करता है, तो फिर से वापस अपन डबल टॉप पे जाएंगे और रिजेक्शन देखने को मिलेगा, रिजेक्शन देखने को मिलेगा। हो सकता है यहीं बीच में चला जाए, हो सकता है कल मार्केट इस तरह से साइडवेज हो जाए, लेकिन हो सकता है गैप अप होने के बाद 10 बजे 11 बजे जो मिले उसके बाद मार्केट साइडवेज हो जाए। तो ध्यान रखना nifty के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है कल, याद रखिएगा इस अगर आज के रेंज में अगर nifty ओपन होता है तो अपने को बड़ा यहाँ पे गैप अप देखने को मिल सकता है, ठीक है ना। मैं इतना ही कहूंगा, आप कल की रेंज में मार्केट ओपन होगा, इतना कह सकते हो कि मार्केट तुम्हारा आज की, कल मार्केट जो ओपन होगा आज की रेंज में ओपन होगा, ठीक है ना गाइस, इस रेंज के अंदर, इससे बाहर नहीं निकल पाएगा, ठीक है ना, इससे बाहर नहीं निकल पाएगा, इसी रेंज के अंदर ओपन होगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा गाइस, नोट करके रख लीजिए। और ट्रेड अगर मार्केट यहाँ पे मिल जाता है और रीटेस्ट रिवर्सल कोई दिख जाता है गाइस, वापस अपने को टारगेट और वापस इस ट्रेंड लाइन पे आएंगे अपन, ये टारगेट अपने को मिलेगा इस ट्रेंड लाइन का, मजा आ जाएगा। जब तक ये two hundred E M A, two hundred E M A तोड़ के डाउन नहीं चला जाएगा अपन बेरिश नहीं जाएंगे। 200 तोड़ दिया तो मजा आ जाएगा, और मार्केट टॉप पे पहुंच गया तो 200 कल अपने को टारगेट दे देगा, मतलब 25,400 का वापस टारगेट देखने को मिलेगा। ये है nifty का कहानी। और nifty में अगर मैं ओआई देखता हूं तो पावरफुल सपोर्ट रेजिस्टेंस मुझे कहां नजर आ रहा है, यहां पे पहले आप इंडिया विक्स को देखिएगा। इंडिया विक्स यहाँ पे 6.75% नेगेटिव था, मॉर्निंग में तो 9% के आसपास डाउन आ गया था, 0.9% के आसपास, ठीक है गाइस। अब मैं ओआई की बात करता हूं nifty के अंदर, तो nifty का जो ओआई है गाइस 25,400 का खतरनाक रेंज हो चुकी है। फिर से वही है कि अगर ये 25,400 की रेंज तोड़ दी तो भाई थोड़ा गड़बड़ हो सकता है। देखो नेक्स्ट एक्सपायरी का भी यही दिख रहा है, ठीक है ना। और 25,400 का, 25,500 का पावरफुल रेजिस्टेंस है इसका। पीसीआर थोड़ा नेगेटिव है, मतलब ऊपर गैप अप हो गया ना तो आपको ट्रैप करने के लिए गैप अप होगा, फिर नीचे आ जाएगा। इस चीज गैप डाउन नहीं हुआ तो ट्रैप करने के लिए ऊपर जाएगा, इस चीज को याद रखिएगा। ओके, बात करते हैं Bank Nifty की, ठीक है ना। मार्केट एक साइडवेज और Bank Nifty भी यहाँ पे एक इन्वर्टेड हैमर बनाया है भैया, उल्टा हथौड़ा कह सकते हो। अगर कल मार्केट आपको ट्रैप करके अप साइड ओपन होके फिर डाउन साइड की तरफ इस तरह से आ गया, विक बना के डाउन साइड क्लोज हो गया, तो भैया नेक्स्ट वीक अपन बेरिश उल्टी गिनती हो जाएगी। मार्केट ऑल टाइम हाई पे पहुंच गया, ऑल टाइम हाई पे पहुंचा हुआ है और आप डबल टॉप कह सकते हो। डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे मुझे डबल टॉप दिखाई दे रहा है और इन्वर्टेड हैमर है, तो मार्केट के अंदर गाइस आपको ट्रैप करते हुए साइडवेज गैप अप ओपन होगा, हो सकता है। जब तक जो लेवल्स हम मार्क करेंगे ब्रेक नहीं होगा, हम प्लान नहीं करेंगे। तो Bank Nifty की बात करता हूँ तो Bank Nifty भी देखो अभी ट्रेंड को तोड़ के वापस आपका इसी रेंज पे ओपन होने की कोशिश करेगा। याद रखिएगा इस डबल टॉप से मार्केट रीटेस्ट लेके बाहर करेगा तो हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे, अदरवाइज यही सिनेरियो रहने वाले हैं आज की तरह। और अच्छे लेवल से गाइस, अच्छे लेवल्स हैं, अच्छे टारगेट्स हैं अपने लिए।
और यहाँ पे अपन जाएंगे तो ये रहेगा गाइस अपना नेक्स्ट सपोर्ट, ठीक है ना। नेक्स्ट छोटे छोटे सपोर्ट है, छोटे भी नहीं कह सकते यहाँ पे, और 200 EMA का ये सपोर्ट रहेंगे Bank Nifty के लिए और ये टारगेट्स रहेंगे अपसाइड के लिए। वापस जो हमने मॉर्निंग में बनाया था कि भैया 500 का और 600 का रहने वाला है अपसाइड के लिए, ठीक है, छोटे छोटे रहेंगे अपने लिए लेवल्स, 100 का भी मार्क करेंगे, ठीक है ना। अपसाइड के लिए डर डर के जाएंगे और यही लेवल्स रहेंगे गाइस सिंपल। और यहाँ पे भी एक लेवल्स बन रहा है 200 पे भी ये लेवल्स रहेंगे कल के लिए। और ओआई की बात करता हूं तो पावरफुल जो ओआई है गाइस वो है अपना तिरपन हज़ार पे। तिरपन हज़ार का जो रेंज है बहुत खतरनाक रेंज है, पावरफुल रेंज है। और मार्केट ने जो क्लोजिंग की है वो तिरपन हज़ार के ऊपर की तरफ क्लोजिंग की है, जो अपने लिए एक पावरफुल अपन कह सकते हैं, ठीक है ना, पावरफुल कह सकते हैं 53,000 को। और पीसीआर हल्का सा यहाँ पे भी नेगेटिव दिख रहा है, मतलब मार्केट भैया गैप अप हो गया तो डाउन आएगा। अगर बायर्स ने बायर्स ने अगर यहाँ पे नहीं दिखाया तो यहाँ पे हल्का सा रिजेक्शन आपको देखने को मिल सकता है। फिन nifty का भी सेम सिनेरियो है। फिन nifty ने भाई पूरा डोजी बनाया डे टाइम फ्रेम पे। अगर मार्केट में कल रिवर्सल देखने को मिला है तो भाई थोड़ा सा आपको वेट करना चाहिए। स्टार्टिंग में आप थोड़ा वेट कर लेना कुछ भी प्लान करने से पहले। फ्राइडे है, इस लेवल के बीच में है हम, रिस्की है, लेवल बाहर निकलेगा तो हम अप अप साइड जाएंगे, टॉप पे चला गया तो वापस रिवर्सल भी देखने को मिलेगा। तो हो सकता है कल गाइस आज की तरह आपको मार्केट में मूवमेंट देखने को मिले। ओके, mid cap nifty की बात करता हूं तो अच्छा मार्केट गिरा, mid cap Nifty step by step सारे टारगेट्स दिए हमें, और अब वापस ये 200 EMA पे जाने की कोशिश कर रहा है। 200 EMA पे जाने की कोशिश कर रहा है। जो क्लोजिंग दी है वो दी है 13,100 के ऊपर, और पावरफुल डबल यहाँ पे मार्केट ने एक पावरफुल यहाँ पे W pattern, advance W pattern बना के अपसाइड प्लान किया है। तो ये भी हो सकता है गाइस यहाँ पे गैप अप हो जाए, या फिर आज जहाँ पे गैप अप हुआ वहाँ हो जाए, 200 EMA पे हो जाए, कहीं पे भी गैप अप हो सकता है। तो इन्हीं लेवल्स पे हम ट्रेड करेंगे, जिस हिसाब से जिस आया डाउन उसी हिसाब से हम अपसाइड जाने की कोशिश करेंगे। अब बात करते हैं भैया इंपॉर्टेंट जिसकी है एक्सपायरी, सेंसेक्स की है भैया जी एक्सपायरी, और सेंसेक्स कल इस रेंज से बाहर निकलता है, जैसे nifty वैसे सेंसेक्स इस रेंज से बाहर निकलता है तो हम भैया अपसाइड का प्लान करेंगे। मान लो कि भाई बहुत साइडवेज ओपन हो गया या कुछ किसी कारण से नेगेटिव डाउन हो गया, तो ये चीज़ अगर होती है, वैसे तो मार्केट ट्रैप करने के लिए तो आपका गैप अप ही होगा, ओपन ट्रैप करने के लिए तो गैप अप ही होगा, लेकिन डेली टाइम फ्रेम यार सपोर्ट नहीं कर रहा अपने को। डेली टाइम फ्रेम यार इन्वर्टेड लाल लाल कैंडलें बन रही है, ठीक है ना, इन्वर्टेड हैमर भी बन रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा डर लग रहा है। डेली टाइम फ्रेम पे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे हल्का सा आपका बुलिश ओपन होके फिर वापस डाउन साइड, और यही लेवल्स अपने रहेंगे। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट पहले दो स्टॉक्स की जो Bank Nifty डिपेंड रहता है, HDFC और ICICI, जो हमारे फेवरेट स्टॉक्स हैं। HDFC ने यहाँ पे फुल्ली साइडवेज रेंज में क्लोजिंग की है। Okay, this is sideways range और यहाँ पे क्लोजिंग की रिजेक्शन आता तो हम डाउन साइड प्लान कर लेते। तो HDFC फुल्ली एक नेगेटिव यहाँ पे संकेत दे रहा है कि भैया हम थोड़ा ट्रैप करेंगे साइडवेज का। बैंक यहाँ पे गाइस देखो आईसीआईसीआई बैंक भी सेम सिनेरियो है, आईसीआईसीआई बैंक का भी सेम सिनेरियो है। जब तक ये बैंक कुछ करेगी नहीं, मतलब आज बीटीएसटी प्लान नहीं था हमारा। अब बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट जो स्टॉक है, एवरीडे बताता हूँ, nifty और सॉरी HDFC और आईसीआईसीआई को देख लीजिएगा, जो कि दोनों का कॉम्बिनेशन रहता है, एक ऊपर जाएगा दूसरा नीचे जाएगा तो साइडवेज, दोनों साथ में ब्रेकआउट कर रहा है तो मार्केट ऊपर, दोनों डाउन आ रहे तो मार्केट डाउन, है ना। अब इंपॉर्टेंट बात है गाइस दो स्टॉक्स पे जो हम बात करेंगे, पहला है ये है चंबल, बोल दो भाई चंबल, चंबल के ये है चंबल, और भाई डेली टाइम फ्रेम पे इसने अच्छा सा रिजेक्शन देने की कोशिश की है। कई मतलब एक जो बात करता हूँ गाइस यहाँ पे जो है ना कई दिन एक इस कैंडल के बाहर नहीं निकला। अगर कल आपको इस कैंडल से बाहर नजर आता है, थोड़ा सा डाउन साइड मूवमेंट दिखता है, तो भाई ये 200 EMA को अपने को टारगेट का प्लान कर सकता है। तो इसको थोड़ा देख लीजिए, वापस रिवर्सल आएगा तो वापस जोन में चले जाएंगे, अगर ब्रेकडाउन आएगा तो मैं भाई इस कैंडल का अपना एक टारगेट और मान के चल रहा हूँ। ओके, दूसरा जो है भैया वो है कोटक। कोटक ने क्या किया आपके सामने है, आपने देख लिया, कई दिनों का वीकली बोल दो मंथली बोल दो, एक हाई तोड़ा है। तो ये आपको अगर गैप अप दिखे तो गाइस नेक्स्ट इसका रेजिस्टेंस यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है, तो ये आपको आसानी से यहाँ पे अपसाइड के लिए मूवमेंट देते हुए नजर आएगा। और इसके साथ साथ अगर मान लो नेगेटिव हो गया, कुछ कुछ नेगेटिव हो गया, तो यहाँ पे जैसे ही रिवर्सल कैंडल बनेगी तो हमें यहाँ पे बड़ा रिवर्सल भी 200 EMA का यहाँ पे देखने को मिलेगा फॉर टुमारो। याद रखिएगा ये टुमारो के लिए है, और टुमारो अगर रिवर्सल हो गया तो अपने को नेक्स्ट वीक में यहाँ तक अपन जाते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पे बात करते तो गाइस इसका कल के लिए वॉचिंग पे है, वॉच लिस्ट पे रखना, इंट्राडे के लिए भी इसे यूज कर सकते हो for educational. Okay guys, thank you.